नमस्ति दोस्तों जी हां मैं उजन्ता का दोस्तों राख का बोस्ता शीश चोबरी और मैं आप लेके आ रहा हूँ पन्वेल ग्रामील की नौ तारिक की रिपोर्ट जी हाँ लेकिन उसके पहले जैसे मैं हमेशा आप से बात करता हूँ मैं आपको कुछ एक कहानी से नाने वाला हूँ कि एक व्यक्ति था उसे एक एड़ोकेट से नोटिस जाता है और उस व्यक्ति ने उस एड़ोकेट की नोटिस को नजर अंदास किया उसका उत्तर नहीं दिया अब उत्तर नहीं देने का मतलब ये भी होता है कानून में कि आपने उस चीज़ को मान लिया है ये नोटिस किसी भी तरह से सर्व किया जा सकता है वो अपसब के द्वारा, इमेल के द्वारा या रजिस्ट्री के द्वारा खास करके लॉपडाउन में अब उसने नहीं किया, साथ दिन के अंदर रिप्लाई नहीं दिया तो उसकी बाद क्या हो गया? उसके बाद पूर्ट से समवन ये वारंट जारी हो जाता है तो तब तो जाना ही पड़ेगा तो इसलिए हमेशा सही तरीके का इस्तिमाल कीजिए जब भी एडवोकेट का आपको कुछ नोटिस आता है तो तुरंट जवाब दीजिए पाड के फेकिनी के एडवाईज बहुत लोग देते हैं मगर हर एक चीज़ को कच्चा नहीं समादना चाहिए तो ये एक नसीहत थी जो हमने भी सीखी है जीवन में तो चलिए चलते हैं कोविड-19 की चाश्री जिनकी हुई है आज तक उनकी पूरी संक्या है 1093 जी हाँ और आज तक जो पूरी तरह से अच्छे हो गए है आज 30 रूग्ण अच्छे हुए हैं तो उनकी संक्या है 648 और विद्मान इकूर रूग्ण जो है 378 है कोविड-19 से मिजित्यू जिनकी हो गई है अभी तक वह 28 हो गए है 28 डेट्स आज तक जो टोटल अच्छे हुए है आज की 57 रूग्ण मिला के जो पॉजितिव रूग्ण है सॉरी नॉट अच्छे पॉजितिव रूग्ण है वो 57 रूग्ण है तो उनको मिला के हो गई है 1054 और तपास्ति नुका जिनका प्रलंबित है यानि जिनका आने वाला है वो है 11 और जिनका नेगेटिव आया है उनकी संक्या है 8 अब दिखते हैं आज के जो रूग्ण मिले है नौ तारिकों क्या क्या रूग्ण मिले है आदई में मिला है एक रूग्ण मिला है एन्ड रिकावर्ड है तू डेथ है वन अदई में वन डेथ है आप्टे में वन पॉजिटिव मिला है जीरो रिकावर्ड है बट डेथ है वन जी हाँ आजी वली में एक पॉजिटिव है जीरो रिकावर्ड है आपूरली में फोर पॉजिटिव मिले है, जीरो रिकवर्ड है और जीरो डेथ है बामन ढूंगरी में टू पॉजिटिव मिले है, टू रिकवर्ड है और जीरो डेथ है जी हाँ बावा वी पाड़ा में वन पॉजिटिव है और जीरो नेगेटिव है और जीरो डेट है चिंचवण में नो पॉजिटिव तू रिकावर्ड और नो डेट बिंगार में बिंगार वारी में वन पॉसितिव जीरो डेट बाट पॉणी में वन पॉजिटिव जीरो डेट है मुरावे में 0 positive, 0 recovered and 1 death. Yes. And डेरवली में 1 positive, 0 recovered, 0… पाठपोडी 1 positive मिला है, 1 recovered है and 1 death है. जी हाँ. और दोपाली में 2 मिले है, 0 recovered है. डेरवली में 1 मिला है और 0 recovered है. देवल्द में 1 positive है, 0 recovered है. दिघाटी में 1 positive है, 1 recovered है, 0 death है. अब आते हैं कारंजडे में. कारंजडे में 1 मिला है विद्या हाइट, sector B 9. और एक और मिला है शाम रेसिदेंसी, sector 2 में. और 1 मिला है आयूशी हाइट, sector 5 A में. तो इस तरह से कारंजडे में 3 रुगण मिले हैं और 2 रुगण अच्छे हुए हैं. और कोई भी death नहीं है कारंजडे में. कपरोली में 13 positive मिले हैं. कपरोली में 13 positive मिले हैं, कोई भी recovered नहीं है और कोई death नहीं है. मुहों में 1 positive मिला है और कोई recovered नहीं है. हरीग्राम में 1 positive मिला है, कोई recovered नहीं है. नंदगाओं में 1 positive मिला है, कोई recovered नहीं है. पाले गुदरत में एक पॉजिटिव मिला है कोई रिकवर्ड नहीं है साही में कोई भी पॉजिटिव नहीं मिला एक रिकवर्ड है और सावडे में कोई भी पॉजिटिव नहीं मिला है एक रिकवर्ड है शेनूम में एक पॉजिटिव मिला है कोई रिकवर्ड नहीं है शेरोन में तीन पॉजिटिव मिले है कोई रिकवर्ड एक रिकवर्ड है तारा में कोई पॉजिटिव नहीं मिला है एक रिकवर्ड है सुकापूर में तीन पॉजिटिव मिले है जी हाँ और एक रिकबड है अब आते हैं उल्वे की तरफ उल्वे आपका वेब्रिट है उल्वे में अपको बता लेता हूँ स्केर तरिमूरफी सोसाइटी में एक मिला है सेक्टर 27 फिर एक मिला है संकिश्वर प्लाजा सेक्टर नौ फिर एक मिला है रिद्डी सिर्डी सोसाइटी सेक्टर 20 फिर एक मिला है प्राइम रेसिदेंसी प्लॉट नमबर 19 यहां पे प्लॉट नमबर दिया है महां सेक्टर दिया है थोड़ी सी रिपोर्ट में कुछ गड़बड है रोज अपाट्मेंट में एक मिला है सेक्टर बीस में तो इस तरह से टोटल पांच मिले हैं और चार रिकवर्ड हुए है जी हां उल्वे में और कोई उल्वे में डेथ नहीं है वड़गर में एक पॉजिटिव है कोई रिकवर्ड नहीं है विचुम्बे में एक पॉजिटिव है चार रिकवर्ड है वाज टोटल रिकवरी जो ही है वो 30 है और टोटल डेट्स जो ही है वो 6 डेट्स हैं 6 डेट्स तो इस तरह से यह था पन्विल ग्रामिण का और आप लोग हमें हमेशा हमें आरे हमारे चैनल के साथ बने रहते हैं इसलिए आपका बहुत-बहुत धन्यवाद COVID-19 में अपने स्वास्त का खास करके ध्यान रखिए बिना वजे बाहर मत निकलिए पुलिस खड़ी है और यदि काम है तो आप जाईए आपका काम करिए और तुरंत अपने हाथों को सैनिटाइज कीजिए मास्त पहनिए और शाशन की नियमों का पालन कीजिए तो इसी की मैं आपसे रजा लेता हूँ जैहिन जैह मारास्त पहुआ